वैश्विक महामारी coronavirus ने दुनिया भर में तबाही मचाई हुई है। इससे लड़ने के लिए देश विदेश में तमाम कोशिशें की जा रही हैं, फिर भी कोरोना की रफ्तार थमने का नाम नहीं ले रही। अपनी इस रिपोर्ट में बताएंगे आपको कोरोना से देश और दुनिया में क्या है तबाही का आलम।
कोरोना की रफ्तार को रोकने के लिए देश में चौथा लॉकडाउन लग गया है। उम्मीद तो यही थी कि इससे कोरोना की संक्रमण चेन को बढ़ने से रोका जाएगा, लेकिन जो सोचा वो हुआ नहीं, क्योंकि आंकड़े तो कुछ और ही कह रहे हैं। भारत में कोरोना के ताज़ा आंकड़ों पर नजर डालें तो चौबीस घंटे में रिकॉर्ड छह हजार नौ सौ सतहत्तर ताज़ा केस। कल से अब तक एक सौ चौवन लोगों की हो चुकी है मौत। देश में कोरोना के मामले एक लाख अड़तीस हजार आठ सौ पैंतालीस, सतहत्तर हजार एक सौ तीन कोरोना के एक्टिव केस। कोरोना से ठीक हुए सत्तावन हजार सात सौ बीस लोग। देश में अब तक चार हजार इक्कीस लोगों की मौत। देश में महाराष्ट्र coronavirus से सबसे ज्यादा प्रभावित है। यहाँ कोरोना संक्रमण के कुल मामले पचास हजार दो सौ इकतीस के पार जा चुके हैं। इसके बाद तमिलनाडु में सोलह हजार दो सौ सतहत्तर और गुजरात में चौदह हजार तिरसठ मामले सामने आए हैं। कोरोना संक्रमण के मामलों के लिहाज से दिल्ली चौथे स्थान पर है। दिल्ली में कोरोना के मामले तेरह हजार चार सौ अठारह हैं। अब नजर डालते हैं दुनिया के आंकड़ों पर। पूरी दुनिया में चौवन लाख लोग कोरोना के संक्रमित। कोरोना से तीन लाख पैंतालीस हजार लोगों की मौत। कोरोना से ठीक हुए इक्कीस लाख लोग। अमेरिका में कोरोना संक्रमितों की संख्या सोलह लाख तैंतालीस हजार। ब्राजील में कोरोना के तीन लाख तिरसठ हजार मरीज। रूस में कोरोना संक्रमितों की संख्या तीन लाख चौवालीस हजार। यूनाइटेड किंगडम में दो लाख साठ हजार कोरोना से प्रभावित। स्पेन में कोरोना से बीमार हुए दो लाख पैंतीस हजार लोग। इटली में कोरोना के मरीज दो लाख उनतीस हजार। आपको बता दें, देश में हर दूसरे दिन कोरोना के रिकॉर्ड मरीज मिल रहे हैं। वहीं सुकून देने वाली खबर यह है कि रिकवरी रेट सुधरकर इकतालीस दशमलव पाँच सात प्रतिशत पर पहुंच गया है। DB Live की रिपोर्ट।